Hello friends, my name is SN and here I welcome you all to my YouTube channel named sn ki pathshala. So guys, today we are going to translate the short story Our Runaway Kite written by Lucy Maud Montgomery. So guys, ये West Bengal Board का क्लास टेंथ का फाइव लेसन है और इसमें हम क्या करेंगे इस वीडियो में कि इस लेसन का फर्स्ट यूनिट और उसके बाद उससे पहले द ऑथर और द टेक्स्ट के बारे में आपको समझाएंगे हिंदी में। सो, चलिए बिना टाइम वेस्ट बर्बाद किए हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। Let's begin. So friends, चलिए हम देख लेते हैं हमारा लेसन Our Runway Kite जो लिखा गया है Lucy Maud Montgomery के द्वारा। सो, इसमें क्या है कि Lucy Maud Montgomery का जन्म जो है अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में और उनकी मृत्यु उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुई थी। यह एक कैनेडियन ऑथर थी, माने कि कनाडा की राइटर थी, कनाडा के रहने वाली थी और उनको विशेष रूप से बेस्ट नॉन फॉर जाना जाता है novels novels beginning with Anne of Green Gables. Anne of Green Gables जो नॉवल है ये एक सीरीज़ है, समझे, इसके लिए ही इनको विशेष रूप से जाना जाता है। और सीरीज़ से तो हम लोग अभी बहुत अच्छे से परिचित हैं क्योंकि सीरीज़ ही आ रही है मूवीज़ के जगह देख रहे हैं हम लोग बहुत ज़्यादा अभी के टाइम में। सी रॉट न्यूमरस नॉवेल्स, इन्होंने बहुत सारे, समझे, न्यूमरस का मतलब क्या, बहुत सारी, अनेक नॉवेल्स लिखी। कौन कौन क्या लिखी, नॉवेल्स, पोएम और शॉर्ट स्टोरी को उन्होंने लिखा हुआ है। सी मेड ऑफ, उनको बना दिया गया था ऑफिसर, किस चीज़ के लिए बनाया गया था, order of the British Empire in nineteen thirty five, उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में इनको बनाया गया था ब्रिटिश एम्पायर के लिए, क्या ऑफिसर बना दिया गया था। सो, आगे बढ़ते हैं और हम इसको देखते हैं, समझते हैं कि क्या है इसमें कि दिस स्टोरी, अब हम लोग थोड़ा सा देखें टेक्स्ट के बारे में, अब समझ सकते हैं कि छोटी सी समरी हो गई कि इसमें क्या बताया गया है हमारा इस लेसन जो है उसमें शॉर्ट स्टोरी में। This story short story is about a brother and a sister. यह एक भाई और बहन के ऊपर ये जो है कहानी है, जो कहाँ रहते हैं, living on an isolated island. Isolated का मतलब जानिए, living an on on an isolated island का मतलब होता है कि एक द्वीप पर रहते हैं। कहाँ रहते हैं ये लोग, द्वीप पर, जो एकांत। आइसोलेट का मतलब होता है अलग होना, जैसे कि मुख्य भूमि से हम समझ सकते हैं जो द्वीप होता है वो क्या होता है, आइलैंड क्या होता है कि जिसमें चा-, जिसका चारों तरफ पानी होती है। तो यार जाहिर सी बात है कि वो और दूसरे चीज़ों से, दूसरे जगह से, देश से कटा हुआ माने हटा हुआ होता है, है ना, अकेला, इसलिए आइसोलेटेड लगाया गया है। विथ देयर फादर, आप किसके साथ रहते हैं, अपने पिता के साथ रहते हैं। Who through a series of incidents get reunited with their long lost relatives. मतलब क्या हो रहा है कि बहुत सारी घटनाएं, सीरीज ऑफ इंसिडेंट, इंसिडेंट्स माने बहुत सारी घटनाएं घट, घटनाएँ होती हैं, उनके बाद क्या होता है, ये लोग फिर से गेट रीयूनाइटेड का मतलब होता है मिल जाते हैं, रीयूनाइटेड हो जाते हैं with their long lost, long lost relatives. Long lost का मतलब हुआ बहुत समय पहले से इनके जो रिलेटिव्स हैं उनसे ये बिछड़, बिछड़ गए थे, और अब क्या होता है कि बहुत सारी घटनाएँ होती हैं, बहुत सारे इसके पीछे क्रम चलते हैं जो हम लोग चैप्टर में देखेंगे, उसके बाद ये उनसे फिर से मिल जाते हैं। मतलब कि पहले कौन थे, उस, अ, जो आइलैंड है उस पर केवल तीन ही लोग थे, फादर, उनका एक बेटा और एक बेटी, तो दोनों भाई बहन और अपने पिता के साथ रहते थे। लेकिन बाद में क्या होता है, इनको बहुत लोनली फील होता है, इसमें दिखाया गया है। ये भी चाहते हैं कि हमारे साथ भी खेलने वाला कोई हमारा कज़न ब्रदर सिस्टर हो, हमारे भी अंकल आंट हो। तो उस तरह से क्या होता है कि इस चैप्टर में वही दिखाया गया कि रोल ऑफ फैमिली को समझाया गया है, किस तरह से फैमिली की आवश्यकता होती है, और लास्ट में इस यही चीज़ देखने को मिलता है। It is a touching tale that underlines, क्या है ये एक टचिंग टेल है। टचिंग टेल का मतलब होता है दिल को छू जाने वाली कहानी या कविता, जो भी कहानी ही हो, ठीक है। That underlines the values of relationship, क्या करता है, जो अंडरलाइन करता है। इसे अंडरलाइन का मतलब क्या होता है, पॉइंट्स आउट यहाँ पर होगा, समझ में आ रहा है कि जो क्या बताता है कि हमें मर, मर्म स्पर्शी है, मन को छू लेने वाला है और उजागर करती है या बताती है वैल्यू। वैल्यू मतलब आप जानते ही हैं कि जो वैल्यू है एक परिवार का, में रिलेशनशिप का, कि एक दूसरे के साथ कैसे रहने का, उसी चीज़ को ये बताती है। तो फ्रेंड्स ये जो है हमारा ऑथर इन द टेक्स्ट के बारे में हो गया। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं unit 1। Of course there was nobody for us to playing with on the big half moon. Of course का मतलब देखिए, ऑफ कोर्स का मतलब होता है हाँ श्योर, जरूरी एकदम। वास्तव में क्या है कि उस big half moon, half moon क्यों बताया गया है, क्योंकि जो द्वीप है उस, वो जो उसका नाम क्या है, बिग हाफ मून है, समझ रहे हैं, अर्ध चंद्राकार समझ सकते हैं द्वीप, लेकिन ऐसा कोई बात नहीं है, ये नाम है, ठीक है, उसका शेप वैसा है इसलिए इसका नाम रखा गया big half moon. Big half moon पर जो राइटर है वो बताते हैं कि वहाँ कोई नहीं है खेलने के लिए, प्ले करने के लिए with us. We just had to make the most of each other and we did. मतलब क्या हुआ कि वहाँ पर उनके साथ खेलने के लिए और कोई तो नहीं है, तो वो क्या करते हैं, वी माने हम लोग, वो लोग बता रही हैं कि हम लोग क्या करते थे कि सिर्फ एक दूसरे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा हो सकते थे और हमने वैसे ही किया। मतलब कि हम लोग एक दूसरे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिता सकते थे और हमने वैसा ही किया। We live on the big half moon island, हम लोग रहते हैं बिग हाफ मून आइलैंड पर। वी, वी कौन कौन है यहाँ पर बताइए, बताया जा रहा है कि फादर, क्लॉड एंड आई। अब ये हु इज़ आई हेयर, तो यहाँ आई जो है हमारी राइटर हैं, जो स्पीकर हैं, समझ में आ रहा है ना। तो वो तीनों ही कहाँ रहते हैं, उस बिग हाफ मून पर रहते हैं। And aunt Esther and Mimi and Dick, मतलब कि अभी ये देखिए ये स्टोरी का लास्ट पार्ट दिखाया जा रहा है कि इसमें कौन कौन रहता है कि आंटी भी रहती हैं, लेकिन उससे पहले कब रीयूनाइट होंगे, कब मिलेंगे, उसके उस घटना को हम लोग आगे देखेंगे। कौन कौन है वहाँ पर बिग हाफ मून पर, अभी कौन कौन है, फादर हैं, क्लॉड हैं, आई हैं, आंट उनकी हैं, और एस्टर, आंट एस्टर जिनका नाम है, और मिमी एंड डिक उनके बच्चे हैं आंट के, यानी कि उनके कजिन्स हैं। It used to be only father and Claude, father Claude and I, मतलब देखिए पहले रहा करते थे, इट यूज टू बी पहले होते थे, कौन कौन होते थे? फादर क्लॉड एंड आई, पहले थे फादर क्लॉड और, और स्पीकर, ये तीन लोग ही थे उस पर। लेकिन बाद में क्या हुआ कि अब बताया जा रहा है कि अब लोग वो रहते हैं, कौन? पहले तीन थे और बाद में और तीन जुड़ गए उनके साथ, छः लोग। It is all on account of the kite that there are more of us. So friends चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं हमारा यूनिट वन। अब of course there was nobody for us to play with us on the Big Half Moon. वास्तव में इस बड़े से जो बिग हाफ मून है, जो हमारा ये क्या है, एक आइलैंड है, इस पर खेलने वाला, हमारे साथ प्ले करने वाला कोई नहीं है। We just had to make the most of each other and we did. मतलब कि हमें ही केवल अपने साथ एक दूसरे के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय बिता सकते हैं, और हमने वैसा ही किया, हम लोग वैसे ही एक दूसरे के साथ समय बिताते रहे। तो पहला देखिए इसमें वर्ड समझने के लिए क्या है कि इस जो हमारा आइलैंड है उसका नाम क्या है, बिग हाफ मून, जिसको आप याद रखिएगा, ठीक है। We live on the Big Half Moon island, हम लोग रहते हैं बिग हाफ मून आइलैंड पर। अब कौन रहते हैं वो देखिए, वी आर, हम लोग कौन कौन हैं, we are father Claude and I. अब यहाँ आई कौन है ये क्वेश्चन आएगा। फादर समझ में आ गया कि पिता रहता है, क्लॉड माने उनका एक बेटा है उस वो रहता है, और आई, आई यहाँ पर स्पीकर है, ठीक है। And aunt S, aunt Esther, Mimi and Dick. इसके बाद क्या है, आंट एस्टर रहती हैं, मिमी रहते हैं, उनके दो बच्चे हैं मिमी और डिक, वो दोनों। It use to be only father, पहले केवल रहा करते थे, कौन रहते थे, father and Claude and I. पहले हम केवल तीन ही रहते थे, फादर, क्लॉड और मैं। It is all on account of the kite that there are more of us. क्या हुआ इसका मीनिंग कि इट इज़ ऑल ऑन से यहाँ से हम मीनिंग समझते हैं कि यह सिलसिला जो था वो कैसे स्टार्ट हुआ। तो अकाउंट ऑफ का मतलब होता है कारण से, किसके कारण से, काइट के, पतंग के कारण से। देखिएगा यहाँ पतंग का रोल बहुत है, क्योंकि ये पतंग जो है बाद में रियूनाइट करती है इनके पूरे परिवार को, जो पहले तीन थे बाद में वो छः हो जाते हैं। There are more of us, हम लोगों के बीच क्या थी वहाँ पर, पतंग उड़ाना, इसी बात को समझाया जा रहा है। सो, क्या है कि this is what I want to tell you about. और जो लेखिका है वही वही बताना चाहती है कि ये काइट जो है ये हमारे लिए मोर ऑफ अस का मतलब क्या हुआ बताइए। मोर ऑफ अस का मतलब हुआ कि उस समय वही उनके लिए सब कुछ था, उसको उड़ाना और कुछ तो वो कर नहीं सकते थे वहाँ पर। ये लेखिका हमें बताना चाहती है। अब क्या है, फादर इज द कीपर, पिता जो है वो क्या है, father is the keeper of Big Half Moon light house. देखिए बिग हाफ मून के के ऊपर जो एक लाइट हाउस है, लाइट हाउस समझते हैं, नहीं समझते हैं तो अभी एक स्लाइड आएगी उसको देख लीजिए।
ठीक है, तो लाइट हाउस जो है वो क्या है कि जो जिससे दिशा को दिखाया जाता है। जैसे कोई भी अगर समुद्र में या जो जहाज़ वगैरह चलते हैं तो उनको जहाँ पर रुक सकते हैं जा कर के अगर कुछ प्रॉब्लम है तो उस जगह को लाइट हाउस कहते हैं। और उसके तरफ देख के समझते हैं कि हाँ यहाँ कोई है। ठीक है, तो ये लाइट हाउस हो गया। I am eleven years old, तो पापा क्या थे उनके, लाइट हाउस के कीपर थे, मैंने देख रेख करते थे। I am eleven years old. लेखिका कौन है, स्पीकर क्या है, इलेवन माने ग्यारह, इलेवन का मतलब हो गया ग्यारह साल के हैं। क्लॉड इज ट्वेल्व, मतलब कि जो क्लॉड उनका भाई है वो बारह साल का है, मतलब कि एक साल उनसे बड़ा है। इन विंटर, सर्दियों में, when the harbour is frozen over, सर्दियों में जब हार्बर यानी कि ये बंदरगाह क्या होता है, फ्रोजन ओवर। फ्रोजन का मतलब होता है, फ्रोजन ओवर मतलब पूरी तरह बर्फ से कवर, बर्फ से ढक जाता है। We all move, we all move over. अब मूव ओवर मतलब हम लोग यहाँ से चले आते हैं, मूव मतलब ऐसे चला जाना। टू द मेनलैंड, मेनलैंड मतलब होता है मुख्य भूमि, जहाँ पर बर्फ़ का जो सिलसिला होता है वो कम होता है, वहाँ पर बर्फ़ का असर कम होता है और वहाँ ठंडी कम होती है। यानी कि जब पूरा तरह से बर्फ़ से कवर हो जाएगा तो वहाँ पर रह कर क्या करिएगा, ठंडे में मरना थोड़ी ना है। सो मुख्य भूमि की तरफ लेखिका और उनका पूरा परिवार, मतलब कि तीन ही लोग तो अभी हैं, वो चले जाते हैं। As soon as spring comes, जैसे ही वसंत आती है, स्प्रिंग, देखिए जैसे ही ठंडी आई वो लोग वहाँ से मेनलैंड की तरफ चले गए। कहाँ से, बिग हाफ मून से, जो हमारा द्वीप है उससे, और बाद में लौट आते हैं जैसे ही स्प्रिंग आती है, कहाँ, back comes back we sail to our own dear island. मतलब कि सेल मतलब तैरते हुए आना, ठीक है। बैक we सेल मतलब कि हम लोग जहाज़ के द्वारा चलाते हैं, किसके द्वारा, या नाव के द्वारा, हमारे डियर आइलैंड पर, इस प्यारे से आइलैंड पर जिसका नाम है big half moon. So guys ये समझ में आ गया। सो आगे के लाइनों में देखते हैं हम लोग, the funny part used to be that people always pitied us when the time come for us to return. मतलब ये हुआ कि मज़े की बात तो यह थी कि जब हम लोग वापस आ, जब हमारे वापस आने का टाइम आता था, देखिए फनीएस्ट पार्ट मतलब हो गया मज़े की बात, ठीक है, कि जो वहाँ के लोग थे, पीपल ऑलवेज पिटिड माने दया करते थे, when the time comes for us to return, मतलब जब वापस आने का टाइम होता था बिग हाफ मून पर, कब, वसंत ऋतु में, सर्दियों के बाद, तब वहाँ के लोग हम पर दया करते थे और दया दिखाते थे। They said we must be so lonesome over there, वे कहते थे कि वहाँ पर जो है हम लोग बहुत अकेले हैं। सो लोनसम का मतलब होता है बहुत अकेले, over there big half moon पर और कोई नहीं है हमारे साथ, बहुत अकेले हैं। With no other children near us, हमारे आसपास कोई और, कोई और बच्चा है ही नहीं वहाँ पर। Of course Claude and I would have like to have someone to play with. हाँ, ऑफ कोर्स का मतलब होता है सही बात है, वास्तव में क्लॉड और मैं दोनों चाहते थे, have like to have, like to have का मतलब चाहना, समवन किसी, किसी को जो हम लोग के साथ हो और क्या करे, प्ले विथ अस, हम लोग के साथ खेले, वो ऐसा चाहते थे। It is hard to run pirate caves. Pirate caves देखिए, रन पायरेट, पायरेट केव्स का मतलब होता है लुका छुपी का गेम, जिसको हम लोग कहते हैं हाइड एंड सीक भी कहते हैं। टू रन पायरेट केव्स का मतलब समझ लीजिए, तो इसका मतलब हो गया कि लुका छुपी का game, to run pirate cave and thing like that with only two, मतलब कि दो लोगों के बीच में केवल ये लुका छुपी का जो गेम है उसको खेलना बहुत ही कठिन होता था, बहुत हार्ड होता था। But we use to quarrel a good deal with the mainland children in winter. लेकिन, लेकिन सर्दी के मौसम में हम मुख्य द्वीप के बच्चों से खूब लड़ते झगड़ते थे। क्या था बोल रहे हैं कि लेकिन जब हम वहाँ से, जब वहाँ से बस, अ, सर्दी का ऋतु आती थी तो बिग हाफ मून से जब मेनलैंड पर जाते थे तो वहाँ के ब-, जो मेनलैंड के बच्चे होते थे उनसे राइटर और इस जो है वो और उनके भाई खूब लड़ते झगड़ते रहते थे। So it was perhaps just as well that there was none of them on the big half moon. So आगे देख लिए, लड़ते झगड़ते रहते थे। शायद इसीलिए क्यों था कि ऐसा था कि उनमें से कोई भी जो इस बिग हाफ मून द्वीप पर है उस पर कोई नहीं था, इसीलिए वो लोग उनसे लड़ते झगड़ते रहते थे। Claude and I never quarrel, quarrelled, लेकिन क्लॉड और मैं नेवर मतलब कभी नहीं झगड़ा किए, हम दोनों जो थे कभी झगड़ा नहीं किए। तो ये हमारा यूनिट वन जो है कंप्लीट हो रहा है जल्द ही। To be sure father didn't seem to have any relation except us. Relation except us का मतलब होता है हमें यह बात बिल्कुल मालूम, मालूम थी या फिर हमें प्रतीत होता था कि हमारे फादर का हमारे अलावा और किसी के साथ कोई रिलेशन नहीं है और उनके कोई रिश्तेदार नहीं है। This use to puzzle Claude and me. यह बातें हमें परेशान करती थी, हमें चौंकाती थी कि आखिर ऐसा, ये पजल वर्ड है, इसका मतलब वंडर होना, चौंकना, कि क्या बात है कि आखिर सबके तो रिश्तेदार हैं, हमारे क्यों नहीं है। एवरीबडी ऑन द मेनलैंड, मुख्य भूमि पर जितने भी लोग हैं, हैड रिलेशंस, उनके संबंध हैं, उनके संबंध हैं, उनके बहुत सारे रिलेशन हैं, दूसरे, दूसरे संबंधी हैं उनके। व्हाई हैडंट वी, तो हमारे रिलेशन क्यों नहीं है या फिर हमारे रिलेशन क्यों नहीं थे, आखिर क्या कारण था कि हमारे रिलेशन नहीं थे। Was it because we live on an island? क्या इस कारण से कि बिकॉज देखिए यहाँ पर होगा we live on an island, हम लोग एक द्वीप पर रहते हैं इसलिए हमारे कोई संबंध, संबंध नहीं था या फिर कोई हमारे संबंधी लोग नहीं थे। We thought it would be so jolly to have an uncle and aunt and some cousins. We thought, हम सोचते थे कि ये बहुत मज़ेदार होता। जोली का मतलब होता है मजाकिया वैसे, लेकिन, अ, हंसमुख होता, जो वातावरण होता वो बहुत ही फनी होता, खुशनुमा होता। टू हैव एन अंकल, एक अंकल होते, एक आंट होती और सम कजन्स, और कुछ भाई बहन होते हैं उनके, माने उनके कुछ बच्चे होते हैं जो हमारे भाई बहन होते हैं। कजन्स का मतलब होता है चचेरे ममेरे फुफेरे भाई बहन। Once we ask father about it, एक बार हमने इसके बारे में पापा से पूछा। अबाउट इट का मतलब इसके बारे में, किसके बारे में, कि वो लोग आखिर अकेले क्यों हैं। बट ही लुक्ड सो, क्या बोले, but he looked so sorrowful that we, that we wished we hadn't. लेकिन जब हमने इसके बारे में पिताजी से पूछा तो वे बहुत दुखी हो गए और हमें अफसोस होने लगा कि काश हमने पूछा ही ना होता। वी हैडंट विश्ड, हमने आ-, इच्छा किया, मैंने हमने सोचा कि शायद हम लोगों को नहीं पूछना चाहिए था, वो दुखी, बहुत ज़्यादा दुखी हो गए इस बात को पूछने से। He said it was all his fault, उन्होंने कहा कि ये सब उनकी गलती है। उन्होंने कहा क्या कि ये सब उनकी गलती का नतीजा है, जो उन्होंने गलती की थी उसके कारण से शायद ऐसा है। Claude and I didn't understand what he meant. Claude और मैं समझ ही नहीं पाए कि वो क्या कहना चाहते थे। तो फ्रेंड्स इस तरह से हमारा यूनिट वन ख़त्म हो गया। इस टेक्स्ट के बारे में हमने देख लिया, राइटर के बारे में देख लिया और यूनिट वन कंप्लीट किया। उसका समरी आप समझ सकते हैं या फिर आप उसका हिंदी में ट्रांसलेशन समझ सकते हैं जो पूरी तरह से ख़त्म हो चुका है। मिलेंगे अगली वीडियो में अगले जो दो यूनिट बचे हुए हैं उसको लेकर के। टिल देन टेक केयर, अपना ख्याल रखिए। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको लाइक कर सकते हैं और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, जिससे कि इस लॉकडाउन और इस जो पैंडमिक चल रहा है कोरोना वायरस का, इस टाइम पर अपने दोस्तों की हेल्प कर सकते हैं आप इसको शेयर करके। सो बाय।